Hey guys, welcome back to my channel Happyhours. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बनाने वाले हैं सूजी से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सी snacks, या फिर आप इसको सूजी की नमकीन भी कह सकते हैं, और टी टाइम के लिए एकदम बेस्ट स्नैक है। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है और बहुत ही जल्दी से बनके तैयार हो जाता है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ डेढ़ कटोरी सूजी, और ये 200 ग्राम के करीब सूजी है। एकदम फ़ाइन वाली सूजी होती है ना, ये वो है जो बाज़ार में नॉर्मली मिलती है। एक तो मोटी सूजी भी मिलती है, तो आपको जो बारीक वाली सूजी है उसको यूज़ करना है। तो डेढ़ कटोरी मैंने यहाँ पे सूजी लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो एक चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ। आप स्वाद अनुसार या फिर क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कस्तूरी मेथी। तो डेढ़ चम्मच के करीब मैं यहाँ पे कस्तूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको कस्तूरी मेथी पसंद नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। कस्तूरी मेथी डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल। तो ये चार चम्मच रिफाइंड ऑयल मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। घर पर जो हम स्पून यूज़ करते हैं ना, उसी स्पून से मैं ये सारे मेज़रमेंट कर रही हूँ। तो चार चम्मच यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा बटर भी ऐड कर सकते हैं। इन सबको डालने के बाद थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें एक से दो चम्मच आप मैदा भी ऐड कर सकते हैं। तो ठीक से हमने इसको मिक्स कर लेना है ताकि सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब मैं इसमें थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर रही हूँ, बहुत थोड़ी सी एक फ्लेवर के लिए। इसको थोड़ा सा और स्पाइसी बनाने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आप लाल मिर्च पाउडर ऐड नहीं करना चाहते, अगर आप कम स्पाइसी खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आप इसको बच्चों के लिए बना रहे हैं तो भी आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो इसको सबको एक बार और हमने मिक्स कर लेना है। अब हमने नॉर्मल पानी से ही इसको अच्छे से गूँथना स्टार्ट कर लेना है। तो पहले थोड़ा सा पानी डाल के इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। एक साथ सारा पानी नहीं डालना है, आपको थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करना है और साथ-साथ इसको मिक्स करते रहना है। तो इसको मैं हाथ से थोड़ा सा गूंद लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको इसको गूंद लेना है। जैसे हम नॉर्मल डो बनाते हैं रोटी के लिए, उसी तरह से एक सॉफ्ट डो आपको बना लेना है इसका, क्योंकि हमने इसको थोड़ी देर ढककर रखना भी है और थोड़ी देर बाद जो होता है सूजी फूल जाती है। तो आपको इसको एकदम अच्छा सॉफ्ट डो बनाना है इसका आपने। तो इस तरह से बहुत अच्छे से आपको इसको गूँथ लेना है। इसको बढ़िया करके गूँथ लेने से सूजी जो है अच्छे से फूल जाएगी। तो चार से पाँच मिनट के लिए हमने इसको बढ़िया करके गूँथ लेना है। तो एकदम सॉफ्ट डो इसका बना के तैयार कर लेंगे।
तो देखिए डो मैंने अच्छे से मल के तैयार कर लिया है और एकदम सॉफ्ट ये डो मैंने गूंथ कर तैयार किया है। अब हमने क्या करना है, इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे जिससे कि ये अपर लेयर जो है इसकी ड्राई नहीं हो। तो थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे और अब हमने इसको 20 मिनट के लिए ढक कर रख देना है जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाएगी। तो देखिए 20 मिनट के लिए इस डो को मैंने ढक के रख दिया था और अब ये अच्छे से सूजी जो है फूल गई है और डो देखिए थोड़ा सा ये अच्छे से सख्त भी हो गया है क्योंकि सूजी फूल गई है। अब हमने और दो मिनट के लिए इसको एक बार ऐसे मल लेना है। तो ये डो जो है मैंने और अच्छे से मल लिया है और एकदम बढ़िया ये डो बन के तैयार है। तो अब ये suji namkeen को बनाने के लिए आपको चाहिए इस तरह का एक फोक। तो आपके घर में जो भी ऐसा कांटा अवेलेबल हो तो आप उसको यूज़ करिए। अब इस डो में से हमने ये थोड़ा सा जो है डो ले लिया है, बहुत थोड़ा सा, और इस तरह से उसको प्रेस कर लेंगे पहले हाथ से और एक फोक के ऊपर हमने इसको इस तरह से प्रेस कर देना है अच्छे से, और काफ़ी अच्छे से आपने इसको प्रेस करना है ताकि इसमें अच्छे डिज़ाइन बन पाए। और अब हमने इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये बन के तैयार और कितना सुंदर ये डिज़ाइन बना है। तो इस तरह से ही हमने दूसरा भी मैं आपको बना के दिखाती हूँ। थोड़ा सा हमने डो ले लेना है, एक गोली बनानी है और फिर उसको हल्का सा प्रेस कर लेना है इस तरह से, और फोक के ऊपर रख के उसको थोड़ा सा आपने प्रेस करते रहना है और उसको आगे की तरफ स्प्रेड करते रहना है। तो देखिए इस तरह से अच्छे से इसको दबाना है ताकि इसमें डिज़ाइन आ पाए और इस तरह से हल्के हाथ से आपने इसको रोल कर लेना है। तो देखिए डिज़ाइन बनके तैयार है। आप चाहें तो इसको आप अगर आपके घर पे कोई साफ़ कोम हो, कंघी जिसको बोलते हैं, उस पर भी इन डिज़ाइंस को बना सकते हैं। उसमें भी ये बहुत खूबसूरत बन के तैयार होते हैं। तो एक और मैं इस तरह से बना के आपको दिखा रही हूँ। बहुत आसानी से ये बन जाता है। डो हमारा काफ़ी अच्छा सॉफ्ट है। हल्के हाथ से आपको इसको प्रेस करना है। देखिए ये दिख रहा होगा आपको इस तरह से, देखिए तभी ये डिज़ाइन बनेगा। तो मैंने इसको अच्छे से दबाते हुए इसको डिज़ाइन देखिए कितना सुंदर ये बन के तैयार है। तो इसी तरह से हम सारी डो का ये बना के तैयार कर लेंगे। अब इनको फ्राई करने के लिए ही मैंने यहाँ पे कढ़ाई में जो है रिफाइंड ऑयल को गर्म कर लिया है और काफ़ी अच्छे से ये गर्म होके तैयार है। तेल गर्म हो जाने पर हमने गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है। तो ये देखिए ये सारे डो के मैंने यहाँ पे ये नमकीन के डिज़ाइन को बना के तैयार कर लिया है और देखिए कितने सुंदर ये देखने में लग रहे हैं ना। अब हमने क्या करना है, ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। एक एक पीस को हमने आराम से इस ऑयल में डालते जाना है। तो एकदम से सारे पीसेस को आपने ऐसे ही नहीं इसमें डाल देना, आराम से एक एक हाथ एक एक पीस को पकड़ते हुए आपने इसको आराम से इसमें डालना है ताकि ये आपस में चिपके नहीं। तो जितनी क्वांटिटी में एक बार में ये आ पाएँ ऑयल में, उतनी ही क्वांटिटी में आप इन सारे नमकीन्स को इसमें ऐड कर दीजिए।
तो जितनी क्वांटिटी में ये एक बार में इस ऑयल में फ्राई हो सकते हैं, उतनी क्वांटिटी में इनको मैंने सबको डाल लिया है। बिल्कुल हल्के हाथ से आपको इनको चलाना है। इनके ऊपर आपने करछी को नहीं चलाना है, अंदर की तरफ डीप करते हुए इस तरह से आपने इनको अलट पलट करना है और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही आपने इनको पकाना है। तो जब तक ये अच्छे गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते तब तक हम इनको पका लेंगे। बीच बीच में इनको चलाते रहें। जिस तरह से हम मठरियों को बना के तैयार करते हैं ना, उसी तरह से हमने इनको बना के तैयार करना है, क्योंकि अगर आप इसको हाई फ्लेम पे पका देंगे तो क्या होगा, ये ऊपर से तो एकदम ब्राउन आपको दिखने लगेगा और अंदर से ये कच्चा रह जाएगा और इसमें जो खस्तापन होता है, करारापन होता है, वो भी नहीं आएगा। तो हल्के हाथ से चलाते हुए बीच-बीच में आपने इसको पका लेना है। तो देखिए यहाँ पे इनमें अच्छा कलर आना स्टार्ट हो गया है और अच्छे खासे ये गोल्डन होने स्टार्ट हो गए हैं। अब हमने दो से तीन मिनट के लिए और इनको पका लेना है। अभी ये परफेक्टली कुक नहीं हुए हैं, तो इनको और एक से दो मिनट के लिए हम पका के तैयार कर लेंगे। तो देखिए इनको मैंने और तीन मिनट के लिए पका के तैयार कर लिया और कितना अच्छा कलर एकदम बढ़िया गोल्डन इसमें आ गया है। अब हमने इनको और नहीं पकाना है, ये पक के एकदम तैयार है। तो अब हम इनको एक टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लेते हैं और बाकी के जो बचे हुए हैं उनको भी इसी तरह से हमने फ्राई कर लेना है। तो है ना इनको बनाना कितना इजी, आप कभी भी इनको बना के तैयार करके और एक महीने के लिए आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। तो तैयार है हमारा सूजी से बना हुआ बहुत ही टेस्टी स्नैक। आप इसको टी टाइम में इंजॉय कर सकते हैं या फिर बच्चों की छोटी भूख के लिए भी इसको बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर आप इसको मेहमानों के लिए बना के भी एक से डेढ़ महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happyhours में नई वीडियो के साथ।